ये साइकलोजी फैक्ट आपको हैरान कर देंगे नमबर वन एक बार धोगा देने वाला इंसान 100% आपको दुबारा भी धोगा देगा नमबर टू साइकलोजी के नुसार सभी भावनातमक दर्द लगबग 12 मिनट तक रहते हैं उससे ज़्यादा देर तक दर्द हम स्वैमी सोच कर बढ़ा रहे होते हैं नमबर थ्री अगर आपके अंदर किसी को माफ कर देने का गुण है तो ये आपकी हैल्थ के लिए सबसे ज़्यादा लाबदायक है नमबर फॉर साइकलोजी के नुसार जब आपके पाद ज़्यादा समय होता है तब ही आपके दिमाग को समय की कमी महसूस होने लगती है नमबर एट यदि आप ठीक से नई सोए हो तो खुद को विश्वास दिलाए कि आप ठीक से सोए हो कुछ देर बाद आप कंफरटेबल फीर करोगे नमबर नाइन लड़के को वो लड़के अधिक पसंद आते हैं जिनका सेंस ओफ यूमर अच्छा होता है नमबर टैन सची कानी बताते समय एक व्यक्ति आम तोर पर बहुत अधिक इशारे करता है लेकिन जूट बोलते समय व्यक्ति अपने हाथ को हिलाता है नमबर ठर्टीन दोस्तों किसी की प्रसंसा करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप कल्प न करें कि उसके बिना आपकी जिन्दगी कैसी होगी नमबर फोर्टीन यदि आप पढ़ने के तुरंत बात सो जाते हैं तो आपका दिमाग इसे हमेशा याद रखता है क्योंकि दिमाग कभी सोता नहीं है नमबर फइफटीन दोस्तो साइकलोजी कहती है कि मैचियोरिटी अनुभव से आती है ना कि उम्र से नमबर एक्टीन साइकलोजी के नुसार जो लड़किया बहुत जल्दी काम निप्टा लेती है उन्हें अकसर दूसरों की बातों का बुरा बहुत जल्दी लग जाता है नमबर नाइंटीन जो लड़किया जादा किसी से बात नहीं करती है उनकी ड्रोइंग बहुत अच्छी होती है नमबर ट्वेंटी साइकलोजी के नुसार जो लड़के घर के कामों में हात बटवाते हैं वो बात को गोल-गोल घुमाने में माईर होते हैं नमबर ट्वेंटीवन दोस्तों हुमन साइकलोजी के नुसार सचे दिल के लड़के या लड़के किसी के कामों को ना नहीं कैपाते हैं यदि वे कैबी देते हैं तो उन्हें अंदर ये अंदर खुद में बुरा मैसूस होता है नमबर ट्वेंटीटू जितना ज़्यादा आप बुद्धिमान होते जाते हैं आपके डिप्रेशन में जाने के चांस उतने ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं और दोस्तों साइकलोजी कहती है कि हम प्रती दिन जो सीखते हैं उसका 80% हम भूल जाते हैं नमबर ट्वेंटीफाइफ अगर आप केवल तीन दिन पूरी तरह से अपने मन को और अपने विचारों को कम करने की कोसिस करें तो आपका मस्तिस के एक अलग सक्ति प्राप्त कर सकेगा नमबर ट्वेंटीजिक्स दोस्तों अपने अंदर आने वाले बुरे विचारों को लिखकर फार देने से साइकलोजी के नुसार यदि कोई आप पर भद्दा जोग मारता है तो उसे वो मजाग दोराने के लिए कहे या उसकी व्याख्या करने के लिए कहे इस मामले में मजाग अब और ज़्यादा मज़ेदार नहीं होगा जबकि आप पर जोग मारने वाला सरमिंदी की मैसूस करेगा दोस्तो साइकलोजी कहती है कि जब आप किसी की दिल से प्रसंसा करते हैं तो आपके दिमाग में खुसी उत्पन होती है जिससे आपका काम अच्छा होता है दोस्तो हम अपने वीडियो के माध्यम से आपके लिए हर रोज कुछ नया लाते हैं आप कमेंट में प्रसंसा करके हमारा मनुबल बढ़ा सकते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आपको इस वीडियो में कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें